नमस्कार दोस्तो गरेलूटिस फौरियों में आपका हार्द एक स्वागा थे दोस्तो हमारे शरी के महत्पुड हिस्सों में से किड्नी भी एक है लेकिन किड्नी खराब हो जाती है तो व्यक्ति को कई हिस्से में दर्थ महसूस होता है ऐसे में इन हिस्सों के बारे में पता हो होना बहुत जरूरी है दोस्तों किटनी केवल शरी को स्वस रखने के लिए उप्योगी नहीं है बल्कि हमारे खुन को फिल्टर करने के लिए भी है ऐसे में जब किटनी नकारात्माग रूप से प्रभाव दिखाती है या इसमें कोई खराबी आ जाती है तो व्यक्ति को काफ इन हिसों के बारे में बताएंगे दोस्तों इसके बारे में जाने से पहले अगर आप हमारे इस चैनल पे पहली बार आए हैं तो दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेजिए और साथी साथ चैनल में दिएगे बेल आकरों को दबाना ना भूलें जिससे कि आपका हम जब किड्नी किसी खराबी से प्रभावित होती है या इसमें कोई खराबी आ जाती है तो वेक्टी के पीठ में दर्थ की समस्या हो सकती है ऐसा इसलिए होता है क्योंकि किड्नी लंबे समय तक पैशाप का उत्पादा नहीं कर पाती और वेक्टी को पीठ में दर्थ महसुस हो सकता है यदि आपको लंबे समय तक पीठ में दर्द महसुस हो तो तुरंद आपको डॉक्टर से संपर्क करने की ज़रूरत है यह खराब किड़नी के लच्छडों में से एक भी हो सकता है नम्बा तीन जब बच्चे की किड़नी की समस्य होती है तो उसे पेट के निचले हिस् और यह तो अगर आपको इन तीनों में से किसी भी जगें पर दर्द महसुस हो रहा हो तो आपको तुरंद डक्टर के पास जाने की जरूरत है तो दोस्तो आज के लिए बस अतना है दोस्तों आपको हमारे वीडियो कैसे लगा इसके बारे में हमें कमेंट करके जरूर सकें दोस्तों हमरे वीडियो देखने के लिए का बहुत बहुत धन्यवाद